हेलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं एक शेयर से रिलेटेड जिसका नाम है Rallis India Ltd. टाटा की अभी आप काफ़ी न्यूज़ सुन रहे हैं कि अलग-अलग डीमर्जर्स होता हुआ नजर आ रहा है, अलग-अलग शेयर आते हुए नजर आएंगे, है ना। अभी आपने टाटा मोटर्स में भी सुना था, इससे पहले टाटा टेक का भी आईपीओ आया था। तो ये भी एक टाटा का ही, अ, यहाँ पर शेयर है, टाटा की ही सब्सिडरी है। तो इस पर्टिकुलर शेयर से रिलेटेड हम आज की डेट में बात करने वाले हैं और जानने वाले हैं कि एग्जैक्टली इस शेयर को बताने के पीछे मेरा रीजन क्या है, ठीक है। और बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन हम देते नहीं है, <clears throat> इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, चीज़ों को समझने की कोशिश करिएगा। जब चीज़ों को समझने की कोशिश करोगे तो आ, आप भी इसी तरीके से यहाँ पर काम कर पाओगे। ओके, टाइम जरूर लगता है चीज़ों को समझने में, बट धीरे-धीरे चीज़ें समझ में आ जाती है। <clears throat> तो वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बट उससे पहले रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन करिएगा। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, चीज़ों को सीखे और सीखने के लिए वीडियोस बहुत सारी बनाई जाती है, जाके वीडियोस को देखिए, सीखिए। और साथ में अगर किसी को अच्छे से सीखना है, बारीकियां सीखनी है, बेसिक्स टू एडवांस हमारा कोर्स है जहाँ पर टेक्निकल रिसर्च, फंडामेंटल, कब लेना है, कब बेचना है, क्यों लेना है, कब क्यों बेचना है, सारा क्वेश्चंस के आंसर आपको मिलेंगे। पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है, ठीक है, ये ओल्ड फीस है, पच्चीस हजार रुपये का कोर्स है। और एक बार कोर्स को किया, पीछे मुड़ के देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। थ्री मंथ्स की हैंड होल्डिंग और एक साल का एक्सपीरियंस जरूर लगेगा, वो भी आपके लिए ही, ताकि आप उसमें एक्सपर्ट हो सको। बाकी जो भी चीज़ है सारी की सारी आपको बताई जाएगी। Double eight six zero five four zero five zero one और eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबरों को सेव कर लीजिए और हमारे इस कोर्स को आप यहाँ पर कर सकते हैं। साथ में अगर किसी को काम करना है, ओके, पोर्टफोलियो थोड़ा सा बड़ा है, तो इन्हीं नंबरों पे कांटेक्ट करिए, साथ में काम करके देखिए, आपको चीज़ें ऑटोमेटिकली समझ में आती हुई दिखाई देगी। अब बात करते हैं Rallis India की, कंपनी करती क्या है, क्या बिजनेस मॉडल है। तो कंपनी की बात करें तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं <coughs> टाटा ग्रुप कंपनी है, है ना, has a history of over 150 years, है ना, तो 150 से बढ़ ज़्यादा की इनकी हिस्ट्री है। The company is into the manufacture of agrochemicals and is presence across the value chain of agri inputs from the seeds of organic plants, uh, growth nutri nutritions, as well as Rallis is also the business of contract manufacturing and global cooperation. तो यहाँ पर हम बात करें तो कंपनी यहाँ पर एग्रोकेमिकल के बिजनेस में है, ठीक है, अच्छा खासा कंपनी यहाँ पर बिजनेस करती हुई नजर आती है। आप चाहो तो एक बार इनकी वेबसाइट पर विजिट करिए, इनके बारे में जान लीजिए। Number one, strengthening the hands of the feet of the world, यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी के यहाँ पर सब चीज यहाँ पर दे रखी है, किस तरीके से कंपनी यहाँ पर काम करती है, seeds, crop protection, agri chemical से रिलेटेड सब चीज़ों में यहाँ पर अच्छा खासा काम कर रही है। डीलर्स है, रिटेलर्स है, एटी परसेंट ऑफ इंडिया की डिस्ट्रिक्ट्स को यहाँ पर कवर करते हैं, फाइव मिलियंस प्लस फार्मर्स के हैप्पी इनके साथ जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो अच्छा खासा कंपनी का क्या है, काम है। तो आगे बढ़ते हैं और जानते हैं और कंपनी के बारे में।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, और भी और भी चीज़ों को अगर कंपनी के बारे में आप पढ़ना चाहते हो ना, तो यहाँ पर आप जाओगे डॉक्यूमेंट में तो देखिए यहाँ पर शॉर्ट नोट्स दे रखे हैं। शॉर्ट नोट्स को यहाँ पर पढ़ने की कोशिश करो तो यहाँ पर थोड़ा बहुत आइडिया आपको लग जाएगा कंपनी क्या एग्जैक्टली कर रही है, जैसे कि रेवेन्यू की वाइज कंपनी का परफॉर्मेंस क्या है, है ना, न्यू प्रोडक्ट्स और बिजनेस एक्सपेंशन के प्लान्स क्या है, ये सब चीज़ आपको यहाँ पर से समझ में आ जाएगा जो कि शॉर्ट नोट्स में है। बाकी अगर और डीपली पढ़ना चाहते हो फिर ट्रांसक्रिप्ट है, पीपीटी है, एनुअल रिपोर्ट्स है, इन्हें जाके पढ़िए तो और ज़्यादा आपको आइडिया लगेगा। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं। मार्केट कैप की बात करें पाँच हजार पाँच सौ सत्तानवे करोड़ रुपए का मार्केट कैप है। ठीक है, छोटा सा मार्केट कैप है, स्मॉल कैप कंपनी है और हमारे चैनल का नाम भी क्या है, I am small cap investor. ठीक है, आगे बढ़ते हैं। स्टॉक के पीई की बात करें 56 का है, इंडस्ट्री का पीई 39 का है, तो कहीं ना कहीं महंगा नजर आएगा आपको। ठीक है, बट स्टिल मैं हमेशा कहता हूँ पीई के बेस पे काम नहीं करते और पीई के बेस पे हाँ, जब आपका विजन लंबा हो, 20 साल का विजन हो, तब ऑब्वियस सी बात है तब आप पीई के बेस पे काम कर सकते हो। बट स्टिल अभी यहाँ पर पीई पे आप पीई के बेस पे रहोगे, सोचोगे यहाँ पर इतना पीई है मैं शेयर को लेके फंस तो नहीं जाऊंगा, तो फिर वो एक अलग बात है। ठीक है ना, वो आप फिर उसे कहा नहीं जा सकता क्योंकि आप STOCK MARKET में कभी रिलेशन विद प्राइस और पी के देखोगे ना, आपको चीज़ें समझ में आप ऑटोमेटिकली आती हुई नजर आएगी। और जो चीज़ें मैं यहाँ पर अपनी क्लास में सिखाता भी हूँ, ठीक है, आप आए, आएंगे तो आपको यहाँ पर बताया जाएगा। बाकी बात करें आर ओ सी आर ओ ठीक ठाक नहीं है। पी की बात करें 39 का इसका पी है, 294 का इसने अभी हाई लगाया है। ठीक है, और बुक वैल्यू की बात करें 52 वीक हाई की बात कर रहा हूँ मैं। और यहाँ पर हम देखें एक का फेस वैल्यू है, डिविडेंड कंपनी देती नहीं है, इंट्रिंसिक वैल्यू 135 के आसपास है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखें तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न आपके सामने है, आपको समझ में आएगा कि छोटा है, स्मॉल कैप शेयर है। और जब मैं स्मॉल कैप की बात करूँ तो इस चीज़ को हमेशा प्रेडिक्ट करके रखिए कि जब शेयर भागेगा तो अच्छे रिटर्न देगा, इसमें कोई दो राय वाली बात नहीं है, पर जब गिरेगा तो वो 50% तक गिरता हुआ नजर आ सकता है, तो इससे घबराना भी नहीं है क्योंकि अगर चीज़ें अच्छी होगी तो वो बाउंस बैक करती हुई नजर आएगी। तो यहाँ पर वो ही चीज़ आपको यहाँ पर दिखती हुई नजर आ रही है। आगे बढ़ते हैं, इनकी पीयर्स कंपनी के बारे में जानना है तो इनकी पीयर्स कंपनी ये है। बाकी क्वार्टरली रिजल्ट्स की बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट्स, तो आपको यहाँ पर समझ में आएगा अपसाइड डाउन चलती रहती है। स्टार्टिंग में यहाँ पर अच्छी खासी यहाँ पर सेल्स थी, फिर बीच में गिरती हुई नजर आई और फिर दोबारा जंप और फिर यहाँ पर गिरावट उस तरीके से दिखाई दे रही है। ईयरली बेस पे देखोगे तो यहाँ पर सेल्स में गिरावट दिखाई देगी, क्वार्टरली बेस पे भी। और यहाँ पर प्रॉफिट की बात करें तो कंपनी का प्रॉफिट ईयरली बेस पे अच्छा है, क्वार्टरली बेस पे यहाँ पर फिर वही गिरावट दिखाई देगी। मार्जिन साइड ईयरली बेस पे अच्छा है, ठीक है, क्वार्टरली बेस पे थोड़ा सा कम है। तो वो सब चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं। कंपनी कभी अच्छा कभी बेकार इस तरीके का परफॉर्म करती हुई नजर आ रही है। आप इसके रिजल्ट्स भी पढ़ना चाहते हो तो यहाँ पर जाएंगे, ये यहाँ पर दे रखे है, इस पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपका रिजल्ट भी आ जाएंगे। <clears throat> अगले क्वार्टर के रिजल्ट्स कंपनी के पॉजिटिव आ सकते हैं, तो इसकी तरफ भी ध्यान देना है। ईयरली बेस पर बात करें कंपनी का परफॉर्मेंस 2012 से अभी देखें तो डबल होती हुई नजर आया है, ठीक है, मोर देन इवन डबल हुआ है, बट इतना कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है कि यहाँ पर इसी वजह से आप जब मैं चार्ट की बात कर रहा हूँ ना, अगर परफॉर्मेंस बेटर होता ना तो इस तरीके के डबल डोल नहीं होते, सीधे ऊपर जाता, पर परफॉर्मेंस ऊपर नीचे है तो इस वजह से नीचे है। तो यहाँ पर इस चीज को भी आपको यहाँ पर कंसीडर करना है। बात करें रिजर्व्स की तो कंपनी के रिजर्व्स लगातार बढ़े, पॉजिटिव फैक्टर है। बोरोइंग थोड़ी बहुत है, ठीक है, इतनी बोरोइंग चल जाएगी, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। वर्किंग प्रोग्रेस में पैसे लगे हुए हैं जो कि पॉजिटिव बात है। इन्वेस्टमेंट है 111 करोड़ का, कैश भी है कंपनी के पास, पॉजिटिव कैश फ्लो है। और बात करें यहाँ पर कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न की, तो यहाँ पर देखिए एफ I Is fifty five percent की यहाँ पर होल्डिंग रखते हैं। और यहाँ पर देखिए प्रमोटर सॉरी प्रमोटर्स की बात हो रही है, पहले 50% थे जून 2023 तक, अभी 55% है, तो 5% की हिस्सेदारी पिछले 6 महीने में बढ़ती हुई नजर आई है, इसे इग्नोर नहीं करना है। एफ आईज की बात करें वो भी यहाँ पर लगातार बढ़ा रहे हैं। डी आईज की बात करें उनकी हिस्सेदारी थोड़ी सी कम हुई है, एक दो डेढ़ दो परसेंट की, बट चलेगा। बट पब्लिक से शेयर लिए जा रहे हैं, पब्लिक यहाँ पर शेयर बेचती हुई नजर आ रही है। और पब्लिक में भी कौन, राकेश झुनझुनवाला सर की जो वाइफ है वो यहाँ पर रियल से यहाँ पर एग्जिट कर चुकी है दो क्वार्टर पहले, और वो ही शायद प्रमोटर्स में चले गए हो तो एक बार देख लेते हैं। ठीक है, प्रमोटर्स में नहीं गए, टाटा केमिकल्स ने ये शेयर यहाँ पर खरीद लिए। तो देखिए टाटा का जो यहाँ पर डीमर्जर चल रहा है, ठीक है, उसमें यहाँ पर न्यूज आ रही है कि टाटा केमिकल के पास शेयर ज्यादा है और टाटा केमिकल ने इसमें भी ले रखे है, तो इस वजह से भी यहाँ पर हो सकता है कि यहाँ पर पंप चल रहा हो, तो वो भी आपको यहाँ पर देखना है। बात करें ब्लॉक डील्स की, वो ब्लॉक डील्स आप देख सकते हैं। बाइंग साइड यहाँ पर देखिए रेखा झुनझुनवाला जी ने यहाँ पर शेयर यहाँ पर बेचे और टाटा केमिकल्स ने वो शेयर यहाँ पर खरीद लिए। ठीक है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 20 जुलाई 2023 को लेट राकेश झुनझुनवाला सर जी के यहाँ पर एक करोड़ उनसठ हजार, उनसठ लाख शेयर यहाँ पर बेचे गए, आठ परसेंट की हिस्सेदारी लगभग लगभग। और वो किसने खरीद लिया, वो टाटा जी और टाटा और यहाँ पर एफ आईज ने यहाँ पर खरीदते हुए नजर आए। वो यहाँ पर एक्सचेंज हुई है, इक्विटी एक्सचेंज हुई है और कुछ नहीं है। ठीक है, तो आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यहाँ पर चार्ट से रिलेटेड, चार्ट क्या कह रहा है। बट उससे पहले हमेशा की तरह आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे channel I am small cap investor को यहाँ पर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को हिट करिए, ऑल की नोटिफिकेशन को ऑन करें। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, और चीज़ों को जितना हो सके सीखने की कोशिश यहाँ पर करनी है। और यहाँ पर इन नंबरों को नोट करके कोर्स कर सकते हो, साथ में काम करना है, इस नंबर पे कॉल करिए। बाइंग और सेलिंग की कोई यहाँ पर पैसे नहीं, सॉरी यहाँ पर रिकमेंडेशन दी नहीं जाती, और बाकी आप यहाँ पर कांटेक्ट करके साथ में काम कर सकते हो, कोर्स कर सकते हो। बाकी आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पर देखिए इस प्राइस के आसपास शायद यहाँ पर इक्विटी का एक्सचेंज हुआ है, उसके बाद शेयर अच्छा खासा यहाँ पर भाग भी लिया।
कोई इशू नहीं है। बट यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर शेयर एक बेस बना के निकलता हुआ नजर आ रहा है, ठीक है, और यहाँ पर एक BREAKOUT होता हुआ नजर आ रहा है। उसी BREAKOUT को मैंने यहाँ पर कवर भी कर किया है और कुछ लोगों को मैंने दिया भी है, तो इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा, ठीक है। और, और यहाँ पर हम बात करें तो आप एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगा के आप अगर छोटा सा रिस्क ले सकते हैं, सत्रह से अठारह रुपये, बीस रुपए के आसपास का रिस्क ले सकते हैं, ठीक है। तो ये शेयर जैसे यहाँ पर ऊपर जाता हुआ दिखाई दे रहा है, बट एक साथ में रेजिस्टेंस भी है, ठीक है, जो कि यहाँ पर इस शेयर को बता रहा है कि 299 और 300 के आसपास आके रुक सकता है। बट ये धीरे धीरे जैसे जैसे ये बढ़ता जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पर मुझे नजर आ रहा है कि आने वाले टाइम में ये शेयर आपको इस प्राइस पे 360 तक भी यहाँ पर जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो उसी हिसाब से आपको यहाँ पर काम करना है। बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन यहाँ पर देते नहीं है, बट चीज़ों को सीखने पे ध्यान दोगे तो पैसा बनता हुआ नजर आएगा। और एक चीज़ को यहाँ पर देखिए कि ये शेयर काफ़ी टाइम से क्या कर रहा है, स्ट्रगल कर रहा है। किस सेंस में स्ट्रगल कर रहा है, तो यहाँ पर देखिए ये जो पर्टिकुलर एरिया है ना, ये कंसोलिडेशन एरिया है इस पर्टिकुलर शेयर का, ठीक है। और ये कंसोलिडेशन से जैसे ही निकलेगा, और कंसोलिडेशन तीन सौ रुपये का ही है, तीन सौ रुपये को जैसे ही पार करेगा, मुझे लगता है कि दो चार पाँच रुपए का रिस्क लेके, दस रुपए का रिस्क लेके इसमें एंट्री करनी चाहिए। पहल, पहला TARGET यहाँ तक जा सकता है, बट चीज़ें जब निकलेगी ना, इतने लंबे कंसोलिडेशन के बाद दो हज़ार पंद्रह और यहाँ पर लगभग नौ साल, नौ साल बाद जब चीज़ें निकलेगी और कंपनी ने थोड़ा सा यहाँ पर दिखा दिया अच्छे रिजल्ट, तो यहाँ पर ये शेयर रुकेगा नहीं, यहाँ पर से ये शेयर फायर होता हुआ नजर आ सकता है, ठीक है। स्टिल याद रखिएगा, बाइंग सेलिंग की रिकमेंडेशन है नहीं, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करना है, चीज़ों को यहाँ पर अपने हिसाब से देखना है, किसी के कहने पर लेना नहीं है, मेरे कहने पर लेना नहीं है, ठीक है ना। चीज़ें मैं, मेरा काम है यहाँ पर अच्छे अच्छे शेयर आपके सामने प्रेजेंट करना, अपनी एनालिसिस यहाँ पर प्रेजेंट करना, that's it, और इसके अलावा कुछ नहीं, ठीक है। एजुकेशनल पर्पज से वीडियो है और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कमेंट शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को हिट करिएगा और जितना हो सके प्यार करने की कोशिश करिएगा हमारे हमसे, और इन नंबरों को नोट करके साथ में काम कर सकते हो और कोर्स कर सकते हो। Thank you so much, God bless.